हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हो, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एचपीजी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मैंने आपको आगामी HPU B.Ed entrance और SPU B.Ed entrance दोनों में ये क्वेश्चन जो होंगे वो आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, आपने करना क्या है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स ज़रूर बना लेने हैं क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप HPU और SPU B.Ed entrance की तैयारी कर रहे हो तो इसके लिए मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है जिसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप वहाँ पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। वहाँ वहाँ पर आपको सभी सेक्शंस की वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी, चाहे वो नेशनल कमीशन एंड कमेटीज़ हो, टीचिंग एप्टीट्यूड एंड एटीट्यूड हो, HP GK हो, इंडियन जीके हो, हिंदी, इंग्लिश, मैथ, रीजनिंग, सभी सेक्शंस की वीडियोस आपको वहाँ देखने को मिलेंगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है HP GK question आज हम डिस्कस करेंगे। इसके आपने शॉर्ट फॉर्म में नोट्स भी जरूर बना लेने हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि इसमें बोला गया है कि सोलह सिंगी धार जो है वो हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में स्थित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सोलह सिंगी धार जो है वो आपकी हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। सोलह सिंगी धार जो है वो आपका आपकी किस डिस्ट्रिक्ट में है? डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। उसी तरह आपसे <clears throat> एग्जाम में पूछ सकते हैं, जैसे सियाल हाथी धार जो है वे हाथी धार जो है वो कहाँ पे है? वो डिस्ट्रिक्ट चंबा में है। और नैना देवी की जो धार है वे आपकी बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में है, ये भी आपने याद रखना है। राम शहर और कसौली धार जो है वो सोलन डिस्ट्रिक्ट में है। धारटी सैन धार जो है वो सिरमौर ज़िले में है, ये भी आपने याद रखना है। जाख धार जो है वे आपकी हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में है, ये भी आपने नोट कर लेना है। शिवालिक पहाड़ियाँ जो है वे मेनली किस डिस्ट्रिक्ट में पाई जाती हैं? डिस्ट्रिक्ट ऊना में पाई जाती हैं, ये आपने याद रखना है। ऊना ज़िले की पहाड़ियों को शिवालिक के नाम से जाना जाता है। हाथीधार जो है वे चंबा और कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट के बीच में सीमा बनाती है, ये आपने नोट कर लेना है। उसी तरह उसी तरह सोलह सिंगी धार तो आपको पता ही है हमीरपुर में है। जाख धार जो है वो आपकी हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में है। शिवालिक पहाड़ियों की जो अधिकतम ऊंचाई है वह पंद्रह सौ मीटर है, ये आपने नोट कर लेना है। तो सोलह सिंगी धार जो है वो आपकी किस डिस्ट्रिक्ट में है? सोलह सिंगी धार जो है वो आपकी डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगले क्वेश्चन में बोला गया है कि शिकारी देवी वन्य जीव अभ्यारण्य जो है वो हिमाचल प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो शिकारी देवी वन्य जीव अभ्यारण्य जो है वे आपका हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट मंडी में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और इसका जो क्षेत्रफल है, शिकारी देवी वन्य जीव अभ्यारण्य का जो क्षेत्रफल है वे बहत्तर सेवेंटी टू स्क्वायर किलोमीटर है, ये आपने नोट कर लेना है। इसका जो एरिया है वे कितना है? सेवेंटी टू स्क्वायर किलोमीटर है। और इसकी जो स्थापना हुई थी वे वर्ष उन्नीस सौ बासठ में हुई थी, ये भी आपने नोट कर लेना है।
उसी तरह मंडी डिस्ट्रिक्ट में और कौन कौन सी हैं? बांदली वन्य जीव अभ्यारण्य भी मंडी में है, नारगू वन्य जीव अभ्यारण्य जो है वो भी आपका डिस्ट्रिक्ट मंडी में है, ये भी आपने नोट कर लेना है। और शिकारी देवी वन्य जीव अभ्यारण्य जो है वो भी मंडी में है। और हिमाचल प्रदेश का जो सबसे छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य है वे शिल्ली है, जो कि डिस्ट्रिक्ट सोलन में है। उन्नीस सौ तिरसठ में उसकी स्थापना हुई थी। दो वर्ग किलोमीटर जो है उसका एरिया है। तो हिमाचल प्रदेश का जो सबसे छोटा जो वन्य जीव अभ्यारण्य है वे आपका शिल्ली है, जो कि डिस्ट्रिक्ट सोलन में है। हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य जो है वो किब्बर है, जो कि लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है। उसका एरिया जो है वो चौदह सौ वर्ग किलोमीटर है। नाइनटीन नाइन्टी टू में, उन्नीस सौ बानवे में इसकी स्थापना हुई थी। चंबा डिस्ट्रिक्ट में कौन से है? गांगुल वन्य जीव अभ्यारण्य हो गया, कुक्ती वन्य जीव अभ्यारण्य हो गया, सेचुतुआनाला वन्य जीव अभ्यारण्य हो गया, तुंदा वन्य जीव अभ्यारण्य हो गया। ये जो है वो आपके डिस्ट्रिक्ट चंबा में है। कुल्लू में कौन से हैं? कायस वन्य जीव अभ्यारण्य, ये आपने नोट कर लेना है, एग्जाम में कई बार पूछा गया था। जिसे कंबर और कन्नावर, कन्नावर वन्य जीव अभ्यारण्य जो है वो भी आपका डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है। कंबर खोखन जो है वो भी कुल्लू में है। मनाली भी वन्य जीव अभ्यारण्य भी कुल्लू में है। और काला टोप जो है वो, काला टोप वन्य जीव अभ्यारण्य जो है वो आपका डिस्ट्रिक्ट चंबा में है। अगले प्रश्न में चलते हैं। सिरगुल देवता की पूजा हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र में की जाती है? तो सिरगुल देवता की जो पूजा है वो हिमाचल प्रदेश के सिरमौर और शिमला में की जाती है। वैसे मेनली आपको डिस्ट्रिक्ट सिरमौर भी देखने को मिलेगा, अगर एक ही डिस्ट्रिक्ट होगा तो वो सिरमौर ही उस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा कि सिरगुल देवता की जो पूजा है वह हिमाचल प्रदेश के मेनली जो है वो सिरमौर में होती है। ये आपने नोट करना है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। सिरगुल देवता की जो पूजा है वो हिमाचल प्रदेश के सिरमौर में मेनली होती है, सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में, लेकिन यहाँ पे सिरमौर और शिमला है तो दोनों ऑप्शन, दोनों जो हैं वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएंगे। सिरमौर शिमला में सिरगुल देवता की पूजा की जाती है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में बोला गया है कि उख्यांग महोत्सव जो है, बोला गया कि उख्यांग महोत्सव हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में मनाया जाता है? तो उख्यांग जो है वो आपको पता है ये डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आपने याद रखना है उख्यांग को इसे फुलेच के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से? आपको एग्जाम में फुलेच के नाम से भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो फुलेच और नोट कर लेना है फुलेच जो है, तो ख्यांग महोत्सव को फुलेच उत्सव भी कहा जाता है। यह डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में मनाया जाता है और ये उत्सव जो है वो मैं ये जो उत्सव है आपका भादों के उत्तरार्ध यानी कि अवसुज के प्रारंभ में मनाया जाने वाला ये फूलों का त्यौहार है और ये किन्नौर ज़िले में मनाया जाता है। इसे उख्यांग भी कहा जाता है। और ये किस वर्ष से शुरू हुआ था ये भी आपने नोट कर लेना है। वर्ष उन्नीस सौ सतासी से ये जो उत्सव है, ख्यांग उत्सव जो है, फुलैच उत्सव जो है, फुलैच त्यौहार जो है, ये वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी से जो है वो मनाया जाता है। और ये जिला स्तरीय मेला है और किस महीने में लगता है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ये आपका सितंबर के महीने में लगता है। ये जो त्यौहार उत्सव है वो ख्यांग उत्सव जो है वे आपका किस महीने में लगता है? सितंबर के महीने में लगता है। और <coughs> कब से मनाया जा रहा है ये? <coughs> तो उन्नीस सौ सत्तासी से मनाया जा रहा है। वो ख्यांग उत्सव को फुलैच त्यौहार भी कहा जाता है, ये भी आपने नोट कर लेना है। एग्ज़ाम में कई बार जो है वो क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि फुलैच जो उत्सव है वे कहाँ पर मनाया जाता है। अगले प्रश्न में चलते हैं। हिब्रा जल विद्युत परियोजना जो है हिमाचल प्रदेश के किस जिले में कार्यान्वित हो रही है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो हिब्रा जल विद्युत परियोजना जो है तो ये डिस्ट्रिक्ट चंबा में कार्यान्वित हो रही है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। हिब्रा जो है, हिब्रा चमेरा तृतीय परियोजना जो है वो चंबा डिस्ट्रिक्ट में है और ये रावी नदी के ऊपर है, जिसकी दो कैपेसिटी है वे 260 मेगावाट है। ये भी आपने नोट कर लेना है, 260 मेगावाट जो है इसकी कैपेसिटी है। और एनएचपीसी द्वारा, ये भी आपने याद रखना है, एनएचपीसी द्वारा 2012 बारह में ये निर्मित की गई, ये आपने नोट कर लेना है। तो हिब्रा जल विद्युत परियोजना जो है हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है, ये किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये डिस्ट्रिक्ट चंबा में है और इसकी जो कैपेसिटी है टोटल वे 260 मेगावाट है। और एनएचपीसी द्वारा 2012 में ये निर्मित की गई और चंबा डिस्ट्रिक्ट के रावी नदी के ऊपर है, ये भी आपने याद रखना है। उसी तरह शोंगटोंग कड़छम, शोंगटोंग जो परियोजना है, जल विद्युत परियोजना जो है वो आपकी किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है, जो कि सतलुज नदी पे है, साढ़े चार सौ मेगावाट इसकी कैपेसिटी है। और एक रोंगटोंग है, जब रोंगटोंग जो है वो आपकी डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति में है, दो मेगावाट उसकी कैपेसिटी है, स्पीति नदी की सहायक पे ये बनाई गई है रोंगटोंग परियोजना। और शोंगटोंग जो है वो आपकी किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है। तो ये आपने कन्फ्यूज़ नहीं होना है रोंग शोंगटोंग और रोंगटोंग में। शोंगटोंग जो है वो आपकी किन्नौर में है, रोंगटोंग जो है वो आपकी लाहौल स्पीति में है। उसी तरह एक आपने और याद रखना है ऊहल, ऊहल जो है, ऊहल जल विद्युत परियोजना जो है वो भी एग्जाम में पूछा गया था, H P B Ed entrance I think दो हज़ार बीस या इक्कीस में पूछा गया था। तो ऊहल जल विद्युत परियोजना जो है वो आपकी मंडी डिस्ट्रिक्ट में है, सत्तर मेगावाट इस, इसकी कैपेसिटी है और ब्यास नदी, ब्यास की सहायक नदी ऊहल पर ये बनाई गई है। और हिमाचल प्रदेश की जो सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना जो है वे आपकी पार्वती परियोजना है, ये आपने नोट कर लेना है। हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना जो है वो आपकी पार्वती परियोजना है, जिसकी जो कैपेसिटी है दो हज़ार इक्यावन मेगावाट जो है उसकी कैपेसिटी है। और कुल्लू जिले में ब्यास की सहायक नदी पार्वती पर बनाई गई है, एनएचपीसी द्वारा बनाई जा रही है, जिसमें पाँच राज्यों हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, दिल्ली, गुजरात व हरियाणा का सहयोग है। इस परियोजना में हिमाचल प्रदेश का पंद्रह परसेंट हिस्सा है और सबसे अधिक लागत जो है वे राजस्थान स्टेट जो है वो उठा रहा है।
और नाथपा झाकड़ी परियोजना जो है वे आपकी किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है, ये भी आपने नोट कर लेना है। और 1500 मेगावाट उसकी कैपेसिटी है, किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है। केंद्र और राज्य की संयुक्त परियोजना जिसे S J V N L Sutlej जल विद्युत निगम लिमिटेड द्वारा लिमिटेड ने बनाया है और इसे वर्ल्ड बैंक से भी सहयोग मिला है, ये आपने याद रखना है। नाथपा झाकड़ी परियोजना जो है उसे विश्व बैंक से भी सहयोग मिला है। अगले प्रश्न में चलते हैं। इसमें बोला गया कि निर्वासित तिब्बती सरकार का मुख्यालय हिमाचल प्रदेश के किस शहर में स्थित है? तो ये आपको पता है, ये धर्मशाला में स्थित है। धर्मशाला में कहाँ पर? धर्मशाला में ये मैकलोडगंज में है। तो निर्वासित तिब्बत सरकार का जो मुख्यालय है वह हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला शहर में स्थित है। धर्मशाला के मैकलोडगंज में है ये, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और आपने एक और क्वेश्चन याद रखना है कि तिब्बती धर्मगुरु दलाई लामा जी जो थे वो हिमाचल प्रदेश कब आए थे? तो ये उन्नीस सौ उनसठ में आए थे, ये भी आपने याद रखना है, उन्नीस सौ उनसठ में आए थे। और इन्हें नोबल शांति पुरस्कार भी मिला है दलाई लामा जी को। कब मिला है? वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में मिला है, ये आपने नोट कर लेना है। तो निर्वासित तिब्बत सरकार का जो मुख्यालय है वह हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला शहर में स्थित है, धर्मशाला शहर के मैकलोडगंज में है, ये भी आपने नोट कर लेना है। उसके बाद हम बात करते हैं मेले और त्योहारों के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं कुल्लू दशहरे के बारे में। ये डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में मनाया जाता है। ये मेला जो है कुल्लू के ढालपुर मैदान पर लगता है, जो सोलह सौ इक्यावन में शुरू हुआ था और ये एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर का मेला है। उसके बाद बात करते हैं डुंगरी मेला के बारे में। तो डुंगरी मेला जो है वो आपका मनाली डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में लगता है। ये मेला देवी हिडिंबा को समर्पित है। हिडिंबा जो थी वो भीम की पत्नी थी, ये भी आपने नोट कर लेना है। तो डुंगरी मेला जो है वो मनाली में लगता है, डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में। उसके बाद नलवाड़ी मेले की बात करते हैं। नलवाड़ी मेला जो है वो आपका बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में लगता है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ये मेला अठारह सौ नवासी में डब्ल्यू गोल्डस्टीन ने शुरू करवाया था। उसमें उसमें राजा अमर सिंह जो थे वो कहलूर के शासक थे और ये मेला लुहणू मैदान पर लगने वाला एक राज्य स्तरीय मेला है जो मार्च के महीने में लगता है। इसे पशु मेला भी कहा जाता है। तो नलवाड़ी मेले को पशु मेला भी कहा जाता है। डब्ल्यू गोल्डस्टीन ने शुरू करवाया था। कब करवाया था? अठारह सौ नवासी में। उसके बाद बात करते हैं नैना देवी मेले के बारे में। बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में लगता है, अगस्त महीने में लगता है। सारही यात्रा जो है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट से संबंधित है, मई के महीने में मनाया जाता है। उसका भी इम्पोर्टेंट है गुगा मेला। गुगा मेला जो है वह आपका बिलासपुर के गेड़वी और हमीरपुर में मेले मनाया जाता है। अगस्त और सितंबर महीने में ये मेला लगता है।
मारकंडा मेला जो है वो जुखाला बिलासपुर में लगता है, अप्रैल महीने में लगता है, ये भी आपने नोट कर लेना है। डल मेला जो है डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में लगता है, अगस्त महीने में लगता है। ज्वालामुखी मेला ज्वालामुखी कांगड़ा में लगता है, अक्टूबर के महीने में लगता है। नागनी मेला जो है नूरपुर डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में लगता है, जिला स्तरीय ये मेला है। कालेश्वर मेले की बात करते हैं, कालेश्वर मेला जो है वह आपका डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है, राज्य स्तरीय मेला है। लोसर उत्सव की बात करते हैं, लोसर उत्सव जो है वो किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है, नववर्ष के आगमन पर लगने वाला ये मेला है। <coughs> फुलियाच उत्सव जो है अभी हमने डिस्कस किया, इसे उख्यांग के नाम, उख्यांग उत्सव के नाम से भी जाना जाता है, डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में मनाया जाता है, सितंबर महीने में ये मेला जो है वो लगता है। भरमौर यात्रा के बारे में बात करते हैं, भरमौर यात्रा डिस्ट्रिक्ट चंबा में से संबंधित है, अगस्त महीने में लगती है। फूल यात्रा पांगी चंबा के पांगी में लगती है, अक्टूबर महीने में लगती है, ये भी आपने नोट कर लेना है। सुई मेले की बात करते हैं, सुई मेला जो है वो आपका डिस्ट्रिक्ट चंबा में मनाया जाता है, केवल महिलाओं और बच्चों के लिए लगने वाला ये मेला अप्रैल महीने में लगता है। ये मेला चंबा की रान, रानी नैना देवी के बलिदान के लिए याद किया जाता है। उसके बाद बात करते हैं मिंजर मेले के बारे में। मिंजर मेला जो है अंतर्राष्ट्रीय मेला है, चंबा डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है। ये मेला साहिल बर्मन ने आरंभ करवाया था। इस मेले में वरुण देव की पूजा की जाती है और ये सावन के दूसरे रविवार से शुरू होता है। उसके बाद बात करते हैं मणि महेश यात्रा के बारे में। डिस्ट्रिक्ट चंबा में ये मनाई जाती है। ये यात्रा जो है ये चंबा से संबंधित है। ये जन्माष्टमी से राधाष्टमी के बीच लगता है। पिपलू मेला जो है वो आपका डिस्ट्रिक्ट ऊना में मनाया जाता है, मई जून के महीने में मनाया जाता है। ये चिंतपूर्णी मेला डिस्ट्रिक्ट ऊना में मनाया जाता है, यहाँ पर सती के चरण गिरे थे। उसके बाद अब बात करते हैं बड़भाग सिंह मेला के बारे में। ऊना के मैड़ी में मनाया जाता है, जून के महीने में लगता है। सुल-, शूलनी मेला जो है वो सोलन डिस्ट्रिक्ट में, में मनाया जाता है, जून के महीने में ये मेला लगता है। सारही यात्रा जो है वो आपकी अर्की डिस्ट्रिक्ट सोलन में लगती है, से संबंधित है और ये मेला भैंसों की लड़ाई के लिए प्रसिद्ध है। जुलाई महीने में यहाँ मेला लगता है। त्रिलोकपुर मेले की बात करते हैं, ये त्रिलोकपुर सिरमौर के त्रिलोकपुर में मनाया जाता है। ये मेला बाला सुंदरी देवी को समर्पित है, जो नवरात्रि में लगता है। रेणुका मेले की बात करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मेला है और ये रेणुका सिरमौर में मनाया जाता है। ये मेला नवंबर महीने में लगता है। इस मेले को अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय मेले का दर्जा जो है वो प्राप्त है। बात करते हैं गसोता मेला के बारे में। गसोता मेला जो है वह आपका हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट से संबंधित है, मई के महीने में लगता है। शिवरात्रि त्यौहार जो है वो अंतर्राष्ट्रीय मेला है, मंडी डिस्ट्रिक्ट से संबंधित है। ये मंडी के पड्डल मैदान पर लगता है। इसे हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के मेले का दर्जा प्राप्त हुआ है। इसे अजबर सेन ने शुरू करवाया था। होली त्यौहार की बात करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर का ये मेला है और ये हमीरपुर के सुजानपुर टिहरा में लगता है। हाँ, सुजानपुर टिहरा में आपको पता है सैनिक स्कूल भी स्थित है। संसार चंद द्वारा ये शुरू किया गया था। माहूनाग मेला जो है डिस्ट्रिक्ट मंडी में मनाया जाता है।
सेचू मेला जो है वे आपका रिवालसर डिस्ट्रिक्ट मंडी में मनाया जाता है। ये मेला तेरह अप्रैल को लगता है। हिंदू बौद्ध सिखों के लिए ये धार्मिक महत्व रखता है। कौन सा मेला? चेसू मेला जो है। उसके बाद बात करते हैं लदारचा मेले के बारे में। काजा लाहौल स्पीति में मनाया जाता है, राज्य स्तरीय ये मेला है। शीतला देवी मेला जो है वो सुंदरनगर मंडी में मनाया जाता है। त्रिलोकनाथ पौरी मेला, ये आपने याद रखना है, ये क्वेश्चन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। त्रिलोकनाथ मेले को के मेले को और पौरी मेला के नाम से जाना जाता है और ये लाहौल स्पीति में लगता है, लाहौल स्पीति के उदयपुर में। उसके बाद बात करते हैं भैंसों का मेला जो है वे आपका मशोबरा शिमला में लगता है, सितंबर महीने में लगता है। सिप्पी मेला जो है मशोबरा शिमला में लगता है, मई महीने में लगता है, ये आपने याद रखना है। पत्थर का खेल जो है ये जो आपका हलोग शिमला से संबंधित है, अक्टूबर नवंबर महीने में लगता है, ये भी आपने नोट कर लेना है। उसकी उसी तरह शांद मेला जो है वे आपका डिस्ट्रिक्ट शिमला में मनाया जाता है। फाग मेला जो है रामपुर शिमला में मनाया जाता है, जिला स्तरीय ये मेला है। लबी मेले की बात करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मेला है और हिमाचल का ये सबसे पुराना मेला है, ये आपने नोट कर लेना है। तो लबी मेला जो है वो हिमाचल प्रदेश का सबसे पुराना मेला है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर का मेला है, रामपुर शिमला में मनाया जाता है और ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर का मेला है जिसे केहरी सिंह ने शुरू करवाया था। तो लवी मेला जो है वो किसने शुरू किया किया था? कि राजा केहरी सिंह ने। उसी तरह देवसिद्ध मेले के बाद बात करते हैं। देवसिद्ध मेला जो है वो आपका हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में से संबंधित है और ये जून महीने में ये जो मेला है वे लगता है। उसके बाद कुछ क्वेश्चंस हैं, जैसे हिमाचल प्रदेश की किस घाटी को दूध व शहद की घाटी कहा जाता है? वो चंबा को कहा जाता है। इस चंबा को दूध व शहद की घाटी कहा जाता है। लाहौल स्पीति जिले की तीन घाटियों के नाम क्या है? तो पेन घाटी, लाहौल घाटी और स्पीति घाटी। सांगला घाटी किस जिले में स्थित है? तो सांगला घाटी जो है वो किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और किन्नौर की ये सबसे सुंदर घाटी है। आलू की घाटी किसे कहा जाता है? लाहौल को कहा जाता है। बसपा घाटी का अंतिम गांव जो है वो कौन सा है? वे चितकुल है। हांगरंग घाटी जो है वे आपकी किस डिस्ट्रिक्ट में है? हांगरंग घाटी जो है वो आपकी किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है। इसका सबसे ऊंचा गांव जो है वो आपका नाको है। नाको झील भी किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है। निम्नलिखित में से हांगरांग बल बला और कुंजुम कांगड़ा कौन सी घाटी नहीं है? तो कुंजुम जो है वो एक दर्रा है, बाकी हांगरांग हो गया, बल हो गया, बला हो गया और कांगड़ा जो है ये तीनों जो है घाटियां हैं। कुंजुम जो है वो एक पास है, दर्रा है। कुनिहार घाटी किस जिले में स्थित है? कुनिहार घाटी जो है वो आपकी डिस्ट्रिक्ट सोलन में स्थित है। तीर्थन घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो तीर्थन घाटी जो है वो आपकी हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में ही स्थित है, ये भी आपने याद रखना है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने एच पी जी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक, कुछ इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो थे वो हमने डिस्कस किए, थोड़े हमने डिटेल में डिस्कस किए, जो मेनली आपको H P U B Ed entrance और S P U B Ed entrance दोनों में ये क्वेश्चन जो होंगे वो आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कर दें।
और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें और नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, अगर आप HPU और SPU B.Ed entrance की तैयारी कर रहे हो तो इसके लिए मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है जिसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप वहाँ पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। वहाँ पर आपको सभी सेक्शंस की वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी, चाहे HP GK हो, इंडिया जी के हो, नेशनल कमीशन एंड कमेटीज़ हो, टीचिंग एप्टीट्यूड और एटीट्यूड हो, रीजनिंग हो, मैथ हो, इंग्लिश हो, हिंदी हो, वो सभी सेक्शंस की वीडियोस आपको वहाँ देखने को मिलेंगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप कंटेंट को लेकर कोई भी सजेशन जो है वो देना चाहते हो तो आप कमेंट सेक्शन में भी दे सकते हो, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो। इंस्टाग्राम आईडी का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप कोई भी सजेशंस वगैरह अपनी तरफ से देना चाहते हो तो वो आप कमेंट सेक्शन में या मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज भी कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें और ऑल नोटिफिकेशन जो है वो ऑन कर दें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। तो थैंक यू फ्रेंड्स।